नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल Pariksha Plus पर। आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे English के previous year questions. Last video में हम लोगों ने मैथ्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस डिस्कस किए थे। I hope आपके लिए वो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहा होगा। तो आज के वीडियो में हम लोग English के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे जो कि यूपी टेट के रहेंगे। वीडियो को अंत तक देखना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि आपको इससे पता चलेगा कि आपके एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। ठीक है, वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी को बता दूं, हमारे परीक्षा प्लस पर बैचेस चल रहे हैं। बैच में आपको सुपर टेट, यूपी टेट और सी टेट के बैच हमारे रनिंग है। तो अगर आप कोई भी बैच में इनरोल होना चाहते हैं तो आपके पास इन दो नंबरों के इन दो नंबरों को कॉल करने का ऑप्शन है। आप इन दोनों नंबर पे कॉल करके यहाँ की इंक्वायरी ले सकते हैं, डेमो ले सकते हैं। आफ्टर that आप इसमें इनरोल हो सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को इससे बिल्कुल हेल्प मिलेगी। बिना टाइम को गवाए अब हम लोग अपना वीडियो के अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज के वीडियो में हम लोग पंद्रह क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। क्लियर है आप सभी को? तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा जो रहेगा वो है हमारा कि this dress is Khalistan and that one is mine, यानी कि आपको यहाँ पे भरना है ब्लैंक, जो भी ब्लैंक है वो आपको भरना है। This dress is, इसमें our book है, योर्स है, योर है और your book है। अब देखिए, this dress is our book, ये तो कोई मतलब <clears throat> कोई ऑप्शन नहीं बैठ रहा, इसलिए आपका ए और डी तो सीधा सीधा गलत हो रहा। जो भी आप आप में से थोड़ा सा भी अगर आप लोग कॉमन सेंस लगा लेंगे तो एक दो ऑप्शन तो ऐसे ही हटा लेंगे, बाकी एक दो ऑप्शन में आप अपनी समझ के अनुसार सही ऑप्शन टिक कर सकते हैं। अब देख सकते हैं हम लोग कि this dress is, अब हम लोग अगर यहाँ पे देखें तो इसमें जो माइन है वो आपका किस में जा रहा है, सुपरलेटिव में जा रहा है, थर्ड में जा रहा है। तो आपका जो यू, आपने इसके फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और थर्ड पर्सन पढ़े होंगे I hope. तो third first person, third second person और थर्ड पर्सन में आपने आई का जब पढ़ा होगा तो क्या होता है, आई, मी, माई या फिर माइन पढ़ा है। ऐसे ही आपने यू का पढ़ा होगा, you, your, yours, ठीक है। तो अगर यहाँ पे माइन है तो आपका यहाँ पे क्या आएगा, योर्स आएगा, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू है आपका कि change the following sentence in passive voice. आपको इसको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। Have the girls asked the question, अब इसको पैसिव वॉइस में सॉल्व करना है। देखो पैसिव वॉइस में सॉल्व करने के लिए या तो आपको सारे रूल्स पता होने चाहिए या फिर आप ऑप्शन से कुछ ऑप्शंस को हटा सकते हैं। <clears throat> चलिए, तो अब हम लोग क्या करते हैं, सबसे पहले तो बेसिकली जो हमारा सब्जेक्ट है वो पीछे जाता है, ये आप सभी को पता है पैसिव वॉइस जब बनता है। तो हम लोग देखते हैं कि कैसे सॉल्व होगा ये। This question have asked by girls, देखो <clears throat> इसमें गलती क्या आ रही, पहली बात तो आपका जो ये क्वेश्चन था वो आपका क्वेश्चन मार्क में था, अब ये नॉर्मल है इसलिए आपका ये गलत हो जाएगा, ठीक है। अब इन तीनों में हम लोग देखते हैं कि कौन सा सही हो सकता है। तो अब हमारा जो पहला मतलब सब्जेक्ट रहेगा वो हमारा this question बन जाएगा, क्योंकि हमें पैसिव में बनाना है, एक्टिव में तो हमारा the girls है सब्जेक्ट। तो जब पैसिव में हमें बनाना है तो this question हमारा क्या हो जाएगा, सब्जेक्ट हो जाएगा। लेकिन आप इसमें देखें this question के साथ हैव लगा हुआ है, इसलिए ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। अब हम लोगों ने दो ऑप्शन कट कर लिए, अब बचा एक, एक आ, मतलब दो ऑप्शन बचे, इन दोनों में से हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। पहला है आपका has this question been asked by the girls, या फिर has this question asked by the girls. देखो अब ऑलरेडी यहाँ पे हैज़ have वाला जो टेंस होता है वो आपका पैसिव वॉइस में जाने के बाद हैज़ बीन have been में ही तो चेंज होता है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा, has this question been asked by girls. Clear है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका पैसेज है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री में। पैसेज में आपको क्या करना है, आपको बहुत ध्यान से पैसेज नहीं पढ़ना है, क्योंकि आपको पैसेज को याद नहीं करना है, आपको पैसेज पे एक नज़र डालनी है। नज़र के बाद आपको एक सीधे सीधे आप क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि which kind of noun is Gangapur. अब गंगापुर इसमें कहीं आया होगा, ठीक है। Yesterday two brave children of Gangapur, yesterday two brave children of Gangapur were awarded brave hearts award, ठीक है, ये आपका पैसेज में दिया हुआ है। तो अब आप अगर गंगापुर को देखें, गंगापुर क्या है, तो अगर हम लोग गंगापुर की बात करें तो बेसिकली देखो सीधी सी बात है कि गंगापुर कोई जगह का नाम है, ठीक है, तो ये कॉमनली तो कोई नहीं हो सकता, इसलिए ये आपका कौन सा नाउन हो जाएगा, प्रॉपर नाउन, क्योंकि कोई भी जगह का नाम हो वो आपका प्रॉपर नाउन में जाता है। क्लियर है आप सभी को? तो क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ से सही हो गया। बात कर लेते हैं फोर की, तो फोर में आपसे पूछा है which part of speech is brave, यानी कि ब्रेव किस पार्ट मतलब क्या है। तो ब्रेव देखो जैसे कि क्या होता है, ब्रेव होता है बहादुर, और बहादुर या मतलब जैसे कि कोई इंसान है वो बहादुर है, तो फिर ये क्या होता है, ये इसकी विशेषता बता रहा होता है ना, इसलिए ये एडजेक्टिव का वर्क करता है। तो ब्रेव आपका क्या हो जाएगा, एडजेक्टिव हो जाएगा, ठीक है। और बेसिकली जो एडजेक्टिव होते हैं हमारे वो किसकी विशेषता बताते हैं, नाउन की विशेषता बताते हैं। अब अगर कोई लड़का ब्रेव है तो नाउन लड़का हो जाएगा, और अगर वो ब्रेव है तो फिर वो एडजेक्टिव हो जाएगा, इसलिए आपका यहाँ पे एडजेक्टिव हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। फाइव है आपसा कि आपसे पूछ रहा है कि which words is material noun. अब मटेरियल नाउन क्या होता है, पदार्थवाचक संज्ञा। आप सभी देख के पहचान जाएंगे, काऊ है कि गोल्ड है कि एयर है या क्लास है। देखो गोल्ड जो है वो सोना पदार्थवाचक संज्ञा में आता है, यानी कि मटेरियल नाउन आपका होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपसे पूछ रहा है कि <clears throat> Which of the following words is abstract noun. Abstract noun आपसे इन्होंने पूछा है, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है? जिन्हें आप फील कर सकते हैं, ठीक है, कोई फीलिंग हो जिसमें, उसे आप एब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं, ठीक है। अब भाई सबसे पहली बात कनेक्शन है, बॉय है, वुमेन है और प्लाऊ है, ठीक है। तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन बेसिकली मैंने आपको बताया फीलिंग होती है, तो इसमें कनेक्शन जो वर्ड है, कनेक्शन का मतलब क्या होता है? किसी से लगाव या फिर किसी से जुड़ाव। किसी से लगाव जो है वो आप फील कर सकते हैं, है ना, इसलिए ये आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन आपसे पूछ रहा है कि which kind of noun is adversity. Adversity आपका किस तरीके का नाउन है, ठीक है। आपसे पूछ रहा है कॉमन नाउन है, प्रॉपर नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन है या फिर कलेक्टिव नाउन है। तो गाइस एडवर्सिटी मीन्स क्या होता है? एडवर्सिटी मीन्स होता है आपका कठिनाई या विपत्ति आना, ठीक है, कठिनाई या विपत्ति आना एडवर्सिटी की मीनिंग होती है। अब जब कठिनाई या विपत्ति आती है तो क्या करते हैं आप? उस चीज़ को फील करते हैं ना, परेशान होते हैं ना, इसलिए आपका ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन में आ जाएगा, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन यानी कि ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट आपसे पूछ रहा है कि which part of speech is the word hard in the sentence he is working hard. ठीक है, ही is working hard में हार्ड जो है वो आपका किस तरीके का पार्ट ऑफ स्पीच है, ठीक है। <clears throat> अब देखिए इसमें आपसे हार्ड के बारे में पूछा गया है। हार्ड मीन्स होता है, मतलब वर्किंग हार्ड मीन्स होता है मेहनत से वो काम कर रहा है, ठीक है। ऑप्शन आपके दिए गए हैं, एडवर्ब है, कंजंक्शन है, प्रीपोजिशन है या फिर आपका ये नाउन है। क्लियर है आप सभी को? तो देखिए हार्ड जो है आपका वो यहाँ पे कंजंक्शन भी काम नहीं कर रहा, प्रीपोजिशन भी नहीं कर रहा, नाउन भी नहीं है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर एक ही बचता है जो कि है एडवर्ब, ठीक है। कंजंक्शन क्या होता है? दो दो मतलब जैसे कि किसी दो वर्ड्स को जो जोड़ता है वो कंजंक्शन कहलाता है, ठीक है। प्रीपोजिशन, प्रीपोजिशन भी नहीं है, हार्ड कोई प्रीपोजिशन थोड़े ना होता है, और नाउन की नाउन भी नहीं है ये, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से सही हो जाएगा। अच्छा, एडवर्ब होता क्या है? एडवर्ब जो होते हैं हमारे वो किसी भी नाउन के या फिर वर्ब के या फिर <clears throat> किसी भी नाउन या वर्ब के पहले यूज किए जा सकते हैं, ठीक है। इतनी बात आप सभी को पता है। एडवर्ब कहलाते हैं वो जो किसी नाउन या वर्ब के पहले यूज किए जा सकते हैं। तो यहाँ पे जो ही is working hard है वो आपका एडवर्ब के रूप में काम कर रहा है। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन आपसे कह रहा है कि which of the following sentence has a conjunction, यानी कि कौन सा सेंटेंस है जो कि कंजंक्शन, जिसमें कंजंक्शन है। सी is awfully busy, इसमें तो कोई कंजंक्शन हमें नहीं दिख रहा। I am nobody for you, इसमें भी कोई कंजंक्शन नहीं दिख रहा। She is poor but she is by nature hospitable. देखिए मैंने आपको बताया था कि जब दो सेंटेंसेस को या दो वर्ड्स को कोई चीज़ जोड़ता है वो कंजंक्शन कहलाता है। अब शी इज़ पुअर, वो तो पुअर है ही, लेकिन उसका नेचर बहुत अच्छा है, ठीक है, तो इसलिए आपका ये बट से ऐड हो रहा है, जुड़ रहा है, इसीलिए आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा क्योंकि इसमें कंजंक्शन है। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की। क्वेश्चन नंबर टेन आपसे पूछ रहा है कि कौन सा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। अब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में पूछ रहा है तो आपको पता होना चाहिए कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस जो होता है वो हमारा क्या कहते हैं, इसमें हैज़ और हैव लगा होता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी होती है। तो ना तो ये है क्योंकि ये फ्यूचर में चला गया, ना ये है ना ये है, हैज़ या हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन आपसे कह रहा है कि which following is a misspelled word. देखो मिस स्पेल्ड वर्ड जो होते हैं बहुत ही माइनर मिस्टेक के साथ आपसे पूछे जाते हैं, बहुत सारे लोग इसमें गलतियां करते हैं, तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है, कई मीनिंग्स आपको याद होनी चाहिए, तभी आप समझ पाएंगे कि मिस मिस स्पेल्ड यानी कि कौन सी मीनिंग गलत है। तो अब यहाँ पे देख लेते हैं, देखो डेसिकेशन ये भी सही है हमारा क्योंकि इसकी स्पेलिंग सही है, D E S I double C A T I O N. Descendant D E S C E N D A N T, ये भी सही है। डेरोगेटरी, डेरोगेटरी आपका मुझे गलत लग रहा है क्योंकि बिल्कुल गलत है भी ये। डेरोगेटरी में जो G A T O R Y होता है, ए आर वाई नहीं होता है, ठीक है। डेरोगेटरी मीन्स होता है आपका अपमानजनक, ठीक है, अपमानजनक। क्लियर है आप सभी को? तो आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपसे कह रहा है कि which of the following sentences has a transitive verb. कौन सा सेंटेंस ऐसा है जिसमें ट्रांजिटिव वर्ब पाई जाए, पाई गई है या फिर है, ठीक है। देखो मैं आपको ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव पहचानने का एक सबसे छोटा और आसान सा तरीका बनाती हूँ, बताती हूँ, जो कि 99% आपका वर्क करेगा, ठीक है। एक परसेंट हो सकता है ये वर्क ना करे। ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब होते हैं जब हमें क्या, क्यों, कैसे का, मतलब क्वेश्चन, कोई भी, कोई भी आपको अगर सेंटेंस दिया है उसमें हम अपने आप से क्वेश्चन करेंगे, जैसे क्या, क्यों, कैसे। अगर उसका जवाब मुझे मिल रहा है तो वो ट्रांजिटिव वर्ब है, अगर उसका जवाब मुझे नहीं मिल रहा है तो वो इंट्रांजिटिव वर्ब है। क्लियर है आप सभी को?
तो इसमें हम लोग देख लेते हैं she walks in the morning daily. अब वो सुबह सुबह रोज़ टहलती है, इसमें हम लोग ये नहीं पूछ सकते ना वो क्या टहलती है, वो क्यों टहलती है, ऐसे नहीं पूछ सकते ना, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ये गलत हो जाएगा। He is running very fast, वह बहुत तेज़ दौड़ रहा है, वह क्या दौड़ रहा है, ये भी गलत है। She writes very, she writes well, वह अच्छे से लिखती है, बिल्कुल सही बात है, वो अच्छे से लिखती है, तो इसमें भी हमें आंसर नहीं मिल रहा। लेकिन I killed a snake last night, इसमें आप देख सकते हैं कि मैंने एक सांप मतलब पिछली रात को मारा, तो देखेंगे कि आपने क्या मारा, आपने सांप मारा, इसलिए आपको यहाँ पे आपके सवाल का जवाब मिल रहा है क्या क्वेश्चन करने पर, इसलिए आपका ट्रांजिटिव वर्ब कौन सी हो जाएगी, ऑप्शन नंबर डी। मैं तो इसी तरह पहचानती हूँ, बाकी आपके लिए जो सुटेबल हो वो आप देख लीजिएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। क्वेश्चन नंबर थर्टीन आपसे पूछ रहे हैं कि which of the following sentence is negative, कौन सा सेंटेंस नेगेटिव है ये आपसे पूछा गया है। I come from rich family, ये भी नहीं है। You can do all this in no time, ये भी नहीं है। They are very gentle people, ये भी नहीं है। He does not listen to me, इसमें नॉट लगा हुआ है ना, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी ये सही हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? ऑप्शन नंबर सी यानी कि he does not listen to me, clear है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। फोर्टीन आपसे पूछ रहा है कि which of the following sentence is exclamatory, यानी कि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कौन सा है। देखो पहली बात तो एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस में आपको लास्ट में ये वाला साइन मिलेगा, लेकिन इनमें नहीं दिया गया है क्योंकि आपको इसे पहचानना है, ठीक है। अब एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस वो होते हैं जो आश्चर्यचकित सेंटेंस होते हैं, कि मतलब आप जिसको सुन के आश्चर्यचकित रह जाएं, ठीक है। तो अब हम लोग सेंटेंस पढ़ने की कोशिश करते हैं। What a piece of work is man, ठीक है, what a piece of work is man पहला ऑप्शन है। दूसरा आपका ऑप्शन है what do you know about ancient India, ये तो नॉर्मल हमारा सेंटेंस है इसलिए आपका ये गलत हो जाएगा। Which is your favourite book, ये भी आपका सिंपल सेंटेंस है। His cruelty knew no bounds, ये भी आपका सिंपल सेंटेंस है। इसमें अगर आप देखेंगे तो what a piece of work is man, यानी कि इसमें आपको एक्सप्लेनेशन के भाव प्रकट हो रहा है, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से सही हो जाएगा। अगर आपको नहीं भी समझ में आता है तो सबसे पहले आप ऑप्शंस को हटाना सीखिए, ठीक है। जैसे ही आप ऑप्शंस हटाना सीख जाएंगे आपका आंसर अपने आप मिल जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। फिफ्टीन में आपका point out the complex sentence, यानी कि आपको कॉम्प्लेक्स सेंटेंस पहचानना है कि कौन सा है। अब भाई कॉम्प्लेक्स सेंटेंस क्या होता है? कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है जिसमें आ, आपके पास दो या दो से अधिक सेंटेंस एक ही सेंटेंस में पाए जाते हों। They are very wise people, ये तो नहीं है, सिंपल है। You know me very well, ये भी नहीं है। शी डज नॉट सिंग, ये भी नहीं है। One who does not live one's country is a wretched person. देखेंगे तो हमारा ऑप्शन नंबर डी सही है क्योंकि इसमें दो सेंटेंसेस आ रहे हैं।
क्लियर है आप सभी को? तो आपको गाइज अभी पता चल गया होगा कि यूपी टेट में किस तरीके से इंग्लिश पूछी जाती है। बहुत टफ नहीं पूछी जाती है, लेकिन आपको चीज़ों का आइडिया होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो आज के वीडियो में हम लोगों ने पंद्रह क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, बाकी पंद्रह क्वेश्चन हम नेक्स्ट पार्ट में सॉल्व कर लेंगे। और आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को ख़त्म करने से पहले हर बार की तरह आप सभी को बता दूं कि इस हमारे यहाँ एल टी ग्रेड का बैच चल रहा है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं तो इन नंबर्स पे कॉल करके डेमो आप अपनी सारी क्वेरीज को सॉल्व कर सकते हैं और अपनी जानकारी ले सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि नेक्स्ट वीडियोस की अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।